नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के देश के संबोधन के बाद हर किसी के जेहन में एक ही सवाल है कि जब कल गाइडलाइंस आएगी तो किन जिलों को, किन प्रदेशों को लॉकडाउन से छूट मिलेगी, कौन से रेड जोन में है, कौन से ऑरेंज में, कौन से ग्रीन में और कब तक राहत मिलेगी। दरअसल इस पर केंद्र सरकार अभी काम कर रही है, लेकिन फौरी तौर पे अभी जो सोर्सेज के हवाले से जानकारी मिल रही है उसमें ये बात आ रही है कि 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेशों में से 28 के आसपास ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पे कि कोरोना पहुंच चुका है, चाहे वहां पे एक दो केस ही क्यों ना हुआ हो। जो पहले ऐसे प्रदेशों की संख्या कम ज़्यादा थी वो अब धीरे धीरे कम होती जा रही है जो कोरोना फ्री हैं। तो अब इसमें सवाल ये उठता है कि क्या प्रदेश को मिलेगी या ज़िले को या कस्बों को छूट मिलेगी। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो प्रदेश छांटा जाएगा, प्रदेश के बाद ज़िले छांटे जाएंगे, ज़िले के बाद वहाँ पे हॉट स्पॉट देखा जाएगा, फिर जो तीन चार कैटेगरी बन रही है green, orange, yellow and red, उस वो देखा जाएगा कि कहाँ पे कितनी कैटेगरी है। तय मानिए जहाँ पे भी रेड जोन या हॉट स्पॉट ज़्यादा है उन ज़िलों, उन कस्बों और उन प्रदेशों को छूट मिलने में दिक्कत होगी। ऐसा हो सकता है कि एक प्रदेश में जो है बहुत सारे ज़िले हों, वहाँ पे कुछ ज़िले ऐसे प्रभावित न हो तो उनको छूट मिल जाए। फिलहाल जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक पुडुचेरी है, मिजोरम है, गोवा है, गोवा को तो स्टेट कोरोना फ्री भी कहा जाने लगा था, ऐसे राज्यों को जो है कुछ सीमित छूट मिल सकती है। इसके अलावा जो जानकारी मिल रही है, जैसे कर्नाटक में तीस ज़िले हैं, वहाँ पे आठ ज़िले ऐसे हैं जहाँ पे कि कोरोना ने एंट्री नहीं मारी है। ठीक इसी तरीके से छत्तीसगढ़ में राजनांदगांव, दुर्ग और बिलासपुर ऐसे हैं जो कि कोरोना से दूर है। महाराष्ट्र में गोंदिया कोरोना से दूर है। हरियाणा में पानीपत, रोहतक, सिरसा में कोरोना के कोई कंप्लेंट नहीं मिली है। बिहार में पटना, नालंदा, मुंगेर ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे कि कोरोना के कोई कंप्लेंट नहीं है। केरल में वायनाड और कोट्टायम है। मणिपुर में वेस्ट इम्फाल है। आ, गोवा का आ, पूरे गोवा को कोरोना फ्री बताया जा रहा है, लेकिन एक दूसरी खबर ये कह रही है कि नहीं, साउथ गोवा को छूट मिल सकती है, नॉर्थ गोवा थोड़ा सा है प्रोन इलाका। जम्मू कश्मीर में राजौरी को माना जा रहा है। मिजोरम में जो नाम लिया जा रहा है वो आइजोल वेस्ट का लिया जा रहा है। पंजाब में एस बी एस नगर का लिया जा रहा है। राजस्थान में प्रतापगढ़ है। तेलंगाना में भद्राद्री कोट्टागुड़म है। उत्तराखंड में पौड़ी गढ़वाल है। पुडुचेरी में माहे है। तो इस तरीके से कुछ सेलेक्टेड ऐसी जगहें हैं जिनके बारे में माना जा रहा है कि यहाँ पे कोई केस नहीं है, लिहाजा यहाँ पे लॉकडाउन से छूट मिल सकती है। उसी तरीके से उत्तर प्रदेश में पचहत्तर ज़िले हैं, पचहत्तर में से पंद्रह ज़िले पहले आ, लॉकडाउन किए गए थे और वहाँ पे जो हॉट स्पॉट छांट करके उनको सील किया गया था, कुछ और ज़िले चिन्हित किए गए हैं, लेकिन आप पचहत्तर में से आप पंद्रह को ही निकाल देंगे तो साठ ज़िले, साठ नहीं तो कम से कम पचास ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे कि माना जा रहा है कि या तो एकदम शिकायत कोई कोरोना की नहीं है या है तो बहुत कम है। उत्तर प्रदेश के भी कुछ ऐसे ज़िले हो सकते हैं, बिहार के भी ज़्यादातर जगह ऐसी हो सकती है। तो ये माना जा रहा है कि जब कल गाइडलाइंस जारी होगी तो उसमें प्रोडक्शन यूनिट को जहाँ जहाँ पे कोरोना के लिहाज से जो है खतरा नहीं है वहाँ प्रोडक्शन यूनिट को अलाउ किया जा सकता है, इस शर्त पे कि कंपनी मालिक जो है खुद ही सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे और कर्मचारियों की रखने की व्यवस्था करेंगे। और इन जिन जगहों के नाम मैं गिना रहा हूँ इनके बारे में माना जा रहा है कि इनको लॉकडाउन से छूट मिल सकती है। तो ये लंबी चौड़ी लिस्ट है। हालांकि पहले ये कहा जा रहा था कि सात सौ अठारह में से चार सौ जिलों तक कोरोना नहीं पहुँचा है, लेकिन अब जो खबर आ रही है उसमें ये आ रहा है कि एक आध केस ही सही, अधिकांश जगहों पर एक आध केस पहुँच गए हैं। तो देखते हैं कि कल जब गाइडलाइंस आती है तो उसमें किनको किनको छूट मिलती है। फिलहाल हमारे पास ये जानकारी है जो हमने आपसे शेयर की। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।